Hello friends, welcome to study with Dev. Study with Dev YouTube channel पर मैं देवेंद्र आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आपने अभी तक study with Dev YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना और साथ में बेल आइकन बटन जरूर ऑन कर लेना, ताकि जब भी नर्सिंग, फार्मेसी और पैरामेडिकल से जुड़ी हुई कोई भी नई अपडेट आती है तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे RUHS BSc nursing, post post basic BSc nursing, M S C nursing, paramedical और जो आपका फार्मेसी कोर्सेज है, इन सबके बारे में बात करेंगे, क्योंकि आप सभी को पता है सबके एग्जाम डेट रिलीज हो चुकी है। जो आज नोटिफिकेशन आया उस नोटिफिकेशन में आपका एग्जाम डेट सब कुछ रिलीज हो चुकी है, इसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन आ चुकी है। लेकिन इसमें बहुत बड़ा झोल बीएससी नर्सिंग के साथ किया गया। क्या बीएससी नर्सिंग में ऐसा होगा या नहीं होगा, इसके बारे में आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं। तो वीडियो एंड तक देखना और वीडियो आपको अच्छा लगता है लाइक जरूर करना और अपने सारे फ्रेंड्स में जरूर शेयर करना। तो सबसे पहले अपन RUHS के ऑफिशियल वेबसाइट पर चलते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट पर आने के बाद अपन जाते हैं एडमिशन वाले सेक्शन पर। जैसे एडमिशन वाले सेक्शन पर हम जाएंगे, यहाँ पर बीएस नर्सिंग का ऑप्शन है। नर्सिंग के ऑप्शन पे या पैरामेडिकल कोई से भी ऑप्शन पे जाके अपन यहाँ चले जाते हैं सेंट्रलाइज एडमिशन सेशन 2021-22 to BSc nurse to nursing courses. तो मैं यहाँ से ये नोटिफिकेशन इसका डाउनलोड कर लेता हूँ। जो यहाँ पर नोटिफिकेशन आया हुआ है, इस जगह इंपॉर्टेंट न्यूज एंड इवेंट्स पे जो नोटिफिकेशन आया है, इसे मैं यहाँ से डाउनलोड कर लेता हूँ। यहाँ से डाउनलोड करने के बाद इस नोटिफिकेशन में आपको डेटेज दे रखी है, शेड्यूल ऑफ एंट्रेंस एग्जामिनेशन दे रखा है। तो इसमें क्या दे रखा है, bachelor physiotherapy, B pharmacy, D pharmacy, B R T, B M L T, B ophthalmic और M S C nursing, post B S C, basic B S C nursing और बीएससी नर्सिंग के बारे में इसमें शेड्यूल दे रखा है। ठीक है, टेंटेटिव डेट दे रखी है आपको किसकी, printing of admit card exclusive BSc nursing, यानी कि excluding BSc nursing, BSc nursing के इनके जो आपके हैं, इसके अलावा जो भी आपके सारे ना एडमिट कार्ड के लिए दे रखा है, तो एडमिट कार्ड आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं। किससे, 28 तारीख से आप एडमिट कार्ड डाउनलोड, यानी कि आज शाम 5 बजे से आपके एडमिट कार्ड स्टार्ट हो गए हैं डाउनलोड करना। कंप्यूटर बेस्ड जो एग्जामिनेशन होने वाला है वो किसका, बीपीटी का। तो कब होगा आपका, जिसको बैचलर फिजियोथेरेपी बोलते हैं, 2 जनवरी को फर्स्ट स्लॉट में होने वाला है। कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन नर्सिंग, यानी कि नर्सिंग में कौन कौन सा आएगा, एमएससी नर्सिंग और पोस्ट बेसिक नर्सिंग, इनका भी किसमें सीबीटी होने वाला है, इसका ऑफलाइन नहीं होगा। ये भी कब होने वाला है, 2 जनवरी को होगा मॉर्निंग शिफ्ट में। ठीक है, फर्स्ट स्लॉट में होने वाला है। कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन आरसीए, यानी कि राजस्थान सेंट्रलाइज एडमिशन है, आरसीए का मतलब। और फार्मेसी का जो होगा, डी फार्मेसी और बी फार्मेसी के लिए जो होने वाला है वो 2 जनवरी को होगा, 2 जनवरी को होगा कि कौन शिफ्ट में, सेकंड शिफ्ट में होने वाला है। कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन आरसी यानी कि पैरामेडिकल के जो एंट्रेंस एग्जाम होने वाले हैं वो कब हो रहे हैं, 3 जनवरी को होंगे फर्स्ट शिफ्ट में। बीआरटी, बीएमएलटी और बी ऑप्थेल्मिक के लिए जिन्होंने अप्लाई किया था उन सबके एग्जाम कब होने वाले, 3 जनवरी को होने वाला है। ये सब डेट आपकी आ चुकी है किसकी, लेकिन इसमें बीएससी नर्सिंग के बारे में कुछ नहीं दे रखा, बीएससी नर्सिंग का इसमें नहीं दे रखा।
बट इस नोटिफिकेशन में एक चीज़ आपने देखी होगी, जैसे अपन ने देखा था यहाँ पर प्रिंटिंग ऑफ एडमिट कार्ड, यहाँ पर लिखा हुआ है एक्सक्लूडिंग bsc nursing. इसका मतलब क्या होता है? एक्सक्लूडिंग bsc nursing का मतलब होता है कि bsc nursing के को छोड़कर, किसको छोड़कर, एक्सक्लूडिंग का मतलब होता है कि छोड़कर, तो bsc nursing को छोड़कर सबके एडमिट कार्ड, जो भी कोर्सेज है सभी के एडमिट कार्ड किससे डाउनलोड हो जाएंगे, 28 से, आज ही के दिन से डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएंगे शाम 5 बजे से। आपका जो एग्जाम होने वाला है वो क्या होने वाला है, दो, दो जनवरी को होगा, अ, बीपीटी का, MSc nursing, post basic bsc nursing का भी 2 जनवरी को होगा, फार्मेसी का 2 जनवरी को होने वाला है, और जो आपका paramedical इसका 3 जनवरी को एग्जाम होने वाला है। अब बहुत सारे बोल देंगे कि सर आपने तो 9 बताया था, तो दोस्तों लगभग जनवरी का फर्स्ट वीक आ गया, लेकिन इस बार bsc nursing का एंट्रेंस एग्जाम जनवरी के फर्स्ट वीक या सेकंड वीक में नहीं हो रहा, उसे थर्ड वीक में होने की संभावना बताई जा रही है। थर्ड वीक के उसमें अभी भी टेंटेटिव डेट दी है, कोई फिक्स डेट नहीं दी है, तो हो कब सकता है, थर्ड या फोर्थ वीक उन्होंने अभी दे रखा है, तो आप मानकर चलो फोर्थ वीक में आपका एग्जाम होने वाला है। फोर्थ वीक का मतलब है कि 23 के बाद ही आपका एग्जाम होगा, अब 23 से पहले bsc nursing का एग्जाम नहीं होगा। आपको जो इंपॉर्टेंट बातें ध्यान रखनी है वो रखनी है आपको स्लॉट फर्स्ट में, जो स्लॉट फर्स्ट वाले हैं उनको साढ़े दस से साढ़े सॉरी दस से बारह बजे के बीच उनका रिपोर्टिंग टाइम रहने वाला है। क्या रहने वाला है रिपोर्टिंग टाइम, सॉरी उनका साढ़े नौ रहेगा, और जो एग्जाम नौ होगा और एग्जाम जो होगा उनका दस से बारह के बीच में उनका एग्जाम होने वाला, दस बजे से बारह बजे तक उनका एग्जाम होगा। उनको नौ बजे रिपोर्टिंग करनी होगी, लगभग एक घंटे पहले उनको सेंटर पर जाकर अपनी रिपोर्टिंग कर लेनी है और अपना रोल नंबर वगैरह चेक कर लेना है, जांच लेना कि कौन सी जगह अपना कौन सी लैब में आपका नंबर आया, तो ये देख लेना है। इसके अलावा जो सेकंड स्लॉट वाले हैं, सेकंड स्लॉट वाले को एक बजे रिपोर्टिंग करनी होगी। उनका जो एग्जाम होने वाला है सेकंड स्लॉट दो से चार चलेगा, उसमें एक बजे आपको रिपोर्टिंग करना अनिवार्य है, ठीक है। Information regarding bsc nursing entrance examination 21, ठीक, 2021, तो इसमें दे रखो bsc nursing के बारे में आपने देखा था जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन उस टाइम आया था उसमें इसको भी सीबीटी भी करवाया था, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट ही कर रखा गया था, लेकिन अब इसमें एक, एकदम से इसमें चेंजेस कर दिया गया है। bsc nursing entrance entrance test shall be held in third and fourth week of January and 2022 at Jaipur. Jaipur में ही आपका एग्जामिनेशन सेंटर आने वाला है। देख सकते हो आपका जो ऑफलाइन एग्जाम होगा ओनली फॉर ओनली जयपुर में होगा और ओ एम आर बेस्ड आपका एग्जाम होने वाला है। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि अब आपको bsc nursing का ऑफलाइन पेपर मिलेगा, ऑनलाइन पेपर आपको नहीं मिलेगा, ऑफलाइन पेपर आपका मिलने वाला है। Schedule date for the shall be same shall be announced in due course, यानी कि जो भी इसकी डेट है वो जल्दी ही आपको अनाउंस कर दी जाएगी। लगभग जो इसकी डेट रहने वाली है 23 से तेईस के बाद एग्जाम होगा, तेईस जनवरी से पहले इसका एग्जाम नहीं होने वाला। अब तेईस जनवरी के बाद ही इसका एग्जाम हो पाएगा, क्योंकि उन्होंने जब क्लियरली बोल दिया कि third week and fourth week, क्योंकि RUHS ने पहले बोला था थर्ड वीक या फोर्थ वीक ऑफ दिसंबर, लेकिन थर्ड वीक या फोर्थ वीक ऑफ दिसंबर में आपका एग्जाम नहीं हुआ। एग्जाम के लिए नया नोटिफिकेशन निकाल दिया, आपका एग्जाम जनवरी में कर दिया। अब जनवरी में से भी बोल दिया कि जनवरी के थर्ड या फोर्थ वीक में होगा, यानी कि इसका मतलब फोर्थ वीक में आपका एग्जाम होने वाला है। तो आप मानकर चले तेईस जनवरी के बाद ही आपका सॉरी एग्जाम होने वाला है, ये बात आप ध्यान रखें। अब आपके पास गोल्डन मौका है कि आप अपनी तैयारी को बरकरार रख सकते हो, अच्छी तरीके से आप अपनी तैयारी रख, निकाल रख सकते हो, तैयारी कर सकते हो, ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए एंड एक तैयारी करने में, ठीक है, कोई भी टेंशन ना रहे। आपका सिलेक्शन सौ परसेंट होगा। कॉलेजों की संख्या हंड्रेड वन परसेंट बढ़ चुकी है, सात सात नए कॉलेज आपके बढ़ चुके हैं, यानी कि चार सौ बीस सीटें आपकी बढ़ चुकी है। तो आप सभी कैंडिडेट्स ध्यान दें, अच्छी तरीके से प्रिपरेशन करिए अपनी और तैयारी कीजिए। आपके पास अभी एक महीना, आप पूरे बीस से पच्चीस दिन मानकर चलिए, आपके पास पच्चीस दिन है, पच्चीस दिन का फुल स्ट्रेटजी प्लान बनाकर आप पढ़ाई करना शुरू कर दीजिए। अगर आप अब भी स्टडी करना शुरू करो तो आप सिलेक्शन ले सकते हो, ठीक है, ये बात ध्यान रखना, उम्मीद कभी मत छोड़ना, लास्ट मोमेंट तक आपको उम्मीद नहीं छोड़नी चाहिए, आप लास्ट तक सिलेक्शन ले सकते हो, ठीक है। हमारे modal paper आपके लिए, उनके लिए आगे आपको जानकारी मिल जाएगी, इसी वीडियो के एंड में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी और जो उसमें बताया जाता है उससे एक्स्ट्रा चीजें आपको दी जाएगी, ठीक है। तो बीएससी नर्सिंग वाले घबराए ना, और जिनके भी एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में दिक्कत आ रही है तो वो हमसे कांटेक्ट कर लीजिए। हमारा जो टेलीग्राम आईडी है at the rate देव, at the rate देव Parihar, इस नाम से हमारे टेलीग्राम आईडी, इस आईडी पर आप मैसेज कर ले और वहां पर मैसेज कर कर आप हमसे कांटेक्ट आप कर सकते हैं। अगर आपको किसी भी तरह की दिक्कत आ रही हो एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में, जिनके एडमिट कार्ड स्टार्ट हो चुके हैं, दिक्कत आती है, फटाफट से मैसेज करेगा, हम आपका उसका रिप्लाई देंगे और रिप्लाई देकर उसका कोशिश करेंगे। जिनको modal paper जिन्होंने परचेज कर लिया तो उनको नहीं मिले, वो भी इस टेलीग्राम आईडी पर मैसेज करके बताइए कि हाँ हमने पेमेंट कर दिया लेकिन हमें modal paper नहीं मिले, तो जल्दी से उनकी समस्या का समाधान किया जाएगा, ठीक है दोस्तों, धन्यवाद, टेक केयर।
सभी ध्यान दें, हमारे modal paper आप सभी के लिए आ चुके हैं, ये आपको पता है। हमारे modal paper आपको केवल और केवल एक सौ बीस रुपये में मिल रहे हैं। कितने में? एक सौ बीस रुपये में मिल रहे हैं। इसमें मैंने आपको सैंपल के तौर पे एक modal paper का पूरा सॉल्यूशन भी करवा के देखा है, जो आपने देख लिया होगा, वीडियो आपके लिए अपलोड हो चुका है हमारे चैनल पर, आप वहां जाकर देख सकते हो। इसके अलावा हमारे modal paper में आपको क्या-क्या मिलेंगे, दस पीसीबी के modal paper मिलेंगे, जिसमें पर एक में सौ क्वेश्चन है, यानी कि दस यानी कि एक हज़ार क्वेश्चन आपके टोटल रहने वाले हैं, ठीक है। इसके अलावा फिजिक्स में चार एक्स्ट्रा modal paper, चार, चार नहीं वैसे पाँच छः हो गए, ये उस टाइम की बात है जब modal paper बने तब चार दिए थे, लेकिन अब कम से कम छः modal paper आपको एक्स्ट्रा दिए जा रहे हैं। इसके साथ साथ बायोलॉजी में आपको लगभग बायोलॉजी में छः modal paper आपको एक्स्ट्रा दिए जा रहे हैं, जो आपको बिल्कुल एक सौ बीस रुपये में मिलेंगे। इसके साथ साथ केमिस्ट्री का एक एक्स्ट्रा modal paper आपको मिलने वाला है।
बाकी केमिस्ट्री का पेपर 12 पेपर modal paper आपको हिंदी मीडियम में अलग मिलेंगे। बायोलॉजी का पूरा क्वेश्चन बैंक मिलेगा जिसमें 500 से ज़्यादा क्वेश्चंस रखे गए। कितने क्वेश्चंस? 500 से भी ज़्यादा क्वेश्चंस रखे गए हैं। इसके साथ आपको और मिलेगा जो हमारी रिवीजन क्लासेज हो रही है, रिवीजन क्लासेज होती है, उन रिवीजन क्लासेज की पीडीएफ भी आपको उन सभी कैंडिडेट्स को मिलेगी जो modal paper जो परचेज कर रहे हैं, उनको सीधा उनकी मेल आईडी पर भेज दी जाएगी सीधी तरीके से। तो वो कैंडिडेट्स भी सारे जिनको भी modal paper लेना है ले सकते हो। केवल और केवल एक सौ बीस रुपये में आपको कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं मांगी जा रही। 70 से 80 परसेंट क्वेश्चंस आपके इनमें से मिलने की संभावना है। पूरी तरीके से पूरे RHS को डेडिकेटेड करके ये modal paper बनाए गए हैं। तो आप अभी से प्रैक्टिस कीजिए और अभी से सॉल्यूशन करना इनका स्टार्ट कर लीजिए। आप सभी को अगर डाउट आता है तो आप डाउट हमें सेंड करिए, हम आपका उस क्वेश्चन को डाउट सोल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो आप घबराए ना और सॉल्यूशन के लिए आप जरूर तैयार रहे। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद, टेक केयर।